जय श्री कृष्णा, श्री राधे राधे। आज हम आपके सामने लाए हैं गाय का बछड़ा और चीनू को। ये दोनों बहुत ही आपस में घुल मिल चुके हैं, आपस में बहुत खेलते हैं। इसके साथ ही हम आपको गाय के बारे में कुछ जानकारियाँ देना चाहेंगे। सभी देवी देवताओं के का जो मंदिर होता है, गौ माता को माना जाता है। समस्त हिंदू धर्म में गौ माता की पूजा की जाती है। जितने भी देवी देवताओं का वास है, गौ माता में माना जाता है। अगर आप सभी देवी देवताओं की पूजा करना चाहते हैं ना, सिर्फ़ एकमात्र गौ माता की सेवा कीजिए, उन्हें रोटी खिलाइए, उन्हें मारिए मत, भगाइए मत। अगर वो आपकी चौखट पर आकर खड़ी है तो आप बहुत ही भाग्यशाली हैं। आप उन्हें रोटी देंगे, अगर रोटी के साथ थोड़ा सा गुड़ और घी लगा के रोटी में देंगे तो आपकी जो भी मनोकामना होती है वो पूर्ण होती है। गौ माता हमारे लिए माता के समान मानी जाती है। गाँव में अधिकतर गौ माता को अपने घर का एक सदस्य ही माना जाता है। किसी भी शुभ काम में, शुभ अवसर पर सर्वप्रथम गौ माता की पूजा की जाती है। उन्हें अच्छा पकवान खिलाया जाता है, मीठे में पूरी, गुड़ गुड़ अवश्य खिलाया जाता है। कहा जाता है कि जो भी अपनी मनोकामना है या अपने ऊपर जो विपत्ति आने वाली रहती है, अगर हम गुड़ खिलाते हैं साथ में तो वो दूर हो जाती विपत्तियाँ और हमारे काम आसानी से पूरे हो जाते हैं। क्योंकि हम गौ माता को माता बुलाते हैं, इसका एक कारण यह भी है कि छोटे बच्चे जो रहते हैं वो अधिकतर गाय का ही दूध पीते हैं। जैसे माता का दूध कम आता है या नहीं भी आता है तो डॉक्टर भी यही सलाह देते हैं कि आप गाय का दूध पिलाइए। क्यों? क्योंकि वो बहुत गुणकारी होता है। गाय बहुत ही अच्छी होती है और उनके साथ समय बिताने में मुझे चीनू को बहुत ही अच्छा लगता है। चीनू गाय को बहुत पसंद करता है। आधे से ज़्यादा टाइम वो गाय के साथ ही निकालता है। मुझे चीनू को देख के ऐसा लगता है कि भगवान कृष्ण भी इसी तरह गाय के साथ खेलते होंगे, मस्ती करते होंगे। बस भगवान कृष्ण की छवि दिखाई देती है मुझे तो इसलिए मैं भी खेलना चालू कर देती हूँ। यहाँ पर चीनू और मैं गाय को रोटी खिला रहे थे। गाय का बछड़ा है ये, बहुत ही प्यारा है। चीनू नहा रहा था तो उसके साथ ही मैंने उसे भी नहला दिया। वेदांश नहला रहा है उसे। और चीनू भी पानी के साथ खेल रहा है, मस्ती कर रहा है, दोनों की शरारतें चालू हो रही हैं। ये जो हमारी गाय का बछड़ा है, बड़ा ही शांत स्वभाव का है, इसलिए चीनू इस, इसके साथ खेलता है, पर ये कभी उसे डराता नहीं है या मुझे डर नहीं लगता कि इसे चोट लग जाएगी चीनू को। इससे पर दोनों अच्छे से खेलते हैं, इसलिए मैं दोनों को साथ में खेलने देती हूँ। पर हाँ मैं हमेशा उसके साथ ही रहती हूँ, क्योंकि डर तो लगता है, क्योंकि वो छोटा सा बच्चा है। गाँव में सुबह शाम गाय की पूजा की जाती है, शाम होने पर उन, उनकी आरती की जाती है, उनको रोटी दी जाती है, रोटी खिलाई जाती है। पर मेरी आदत है कि मैं सुबह वेदांश के हाथ भी उस गौ माता को रोटी खिलवाती हूँ। उसके बाद ही उसको स्कूल भेजती हूँ। मेरा ये डेली रूटीन है कि उसका टिफ़िन बन रहा है तो सबसे पहले मैं गाय की रोटी निकालती हूँ।
ऐसे ही मेरी दिनचर्या चालू होती है और फिर दिन भर अपने काम में लगी रहती हूँ। मन बड़ा शांत रहता है। और यहाँ पर चीनू देखो कितना मस्ती कर रहा है, खेलना बहुत पसंद है। शहरों में तो अधिकतर लोग गाय नहीं पाल पाते हैं क्योंकि उतनी जगह नहीं रहती, पर गाँव में हर घर में आपको गाय देखने मिल जाएगी क्योंकि गाय को पूजनीय माना गया है, माता के समान माना गया है, इसलिए हमारे यहाँ भी इनकी पूजा की जाती है। आप सभी भी गाय की पूजा कीजिए। जय श्री राधे।